Hi all, welcome to our channel. So guys, आज हम रीडिंग करने वाले हैं आपके पर्सन का AGALA KADAM KYA HOGA, ठीक है। वो UNKA AGALA KADAM KYA HOGA, वो क्या करने वाले हैं आपके लिए, ठीक है। सो गाइस, ये एक जनरल रीडिंग है, तो वैसे ही लो आप। और जिनके साथ रीडिंग रेजोनेट करती है प्लीज़ इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और हाँ गाइस, जिन्हें पर्सनल रीडिंग लेनी है ना, वो व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। पर्सनल रीडिंग पेड रीडिंग होती है, फ्री नहीं होती है, ठीक है। सो, यहाँ पे मेरे पास हैं टू कार्ड्स, और कार्ड्स मैं निकालती हूँ। हाँ, देखते हैं क्या एनर्जीज हैं कार्ड्स की। तो यहाँ पे मेरे पास है द ग्रीन वुमेन, उसके बाद है ten of vessels, wow happy family, wow next action happy family marriage, oh wow ace of stone, okay. यहाँ है द पोल स्टार, उसके बाद है क्वीन ऑफ स्टोन, ओके, उसके बाद है knight of bows, the great bear, और यहाँ पे है five of bows, okay. So अभी मैं Unki feelings की बात करती हूँ, उसके बाद आपके पर्सन क्या AGALA KADAM लेने वाले हैं मैं वो बताऊंगी, ठीक है। सो, देखो, आप लोगों के रिलेशनशिप में मुझे यहाँ पे कोई और इन्वॉल्व, इन्वॉल्व है आप लोगों के रिलेशनशिप में, मतलब फैमिली प्रॉब्लम दिख रही है, family issues, caste problem, distance problem, कुछ है ऐसा, ठीक है, जो बहुत ही ज़्यादा है। सो हो सकता है आप लोग अलग-अलग कंट्री में होगे और बहुत ही ज़्यादा फासले हैं आप लोगों में, ठीक है। और यहाँ पे आपके पर्सन, मुझे तो दिख रहा है कि आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन जो है ना, वाह कमाल का है। <laughs> आपके पर्सन यहाँ पे, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा गुस्सैल भी होंगे, हमेशा लड़ाई झगड़ा हमेशा होता रहता होगा आप लोगों में, कि छोटी-छोटी बातों पे भी ना बस लड़ाई छिड़ जाती होगी, गुस्सा ज़्यादा आता है आपके पर्सन को, ठीक है।
एक होता है ना, आप सोचते हो कि अरे कब कब शांति से रहें हम, सो वो आपको मिलता नहीं होगा पहले, ठीक है। <laughs> सो वो सिचुएशन आपको मिली नहीं और आप तंग आ गए अपने पर्सन के लड़ाई झगड़े से। ये किसी की बातों में आ जाते हैं आपके पर्सन, ठीक है, ये है। और यहाँ पे आपके पर्सन अपने लिए जो है ना कोई वर्क कर रहे हैं, मतलब इनका जो कोई सपना है उस पर ये वर्क कर रहे हैं और आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। इनका कोई गोल है जिसको ये पूरा करना चाहते हैं, पैसे कमाना चाहते हैं ये, और ये उसी पे वर्क भी कर रहे हैं, ठीक है। आपके पर्सन घर, मतलब एक होता है ना कि सपनों का महल, तो वो भी बनाने का सोच रहे हैं, तो उसके लिए क्या चाहिए? मनी। तो वो मनी बनाने के बारे में भी सोच रहे हैं, <laughs> ठीक है। आपके पर्सन, मुझे यहाँ पे दिख रहा है ना कि आप लोगों के पर्सन ने अचानक ना ब्लॉक कर दिया है आप लोगों को। ब्लॉक हो बहुत सारे लोग यहाँ पे। आपके पर्सन बिल्कुल भी जो है ना, हम्म, या तो आपने ब्लॉक किया है या फिर आपके पर्सन ने ब्लॉक किया है, तो ब्लॉकेजेस मुझे दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ ही देखूँ ना तो मुझे आपके पर्सन बहुत तेजी में भी दिख रहे हैं। इनको तेजी से आगे बढ़ना है। इनको ये भी लग रहा है ना कि जाऊं नहीं जाऊं, जाऊं नहीं जाऊं, तो आपके पर्सन जो है ना इन और आउट, इन और आउट जो है ना करते रहते होंगे, आना जाना आना जाना। इनका गुस्सा है ना बहुत तेज है, बहुत ज़्यादा तेज है इनका गुस्सा, इसलिए ये ऐसा बिहेव करते हैं। अपने पर्सन को ना चांदी की अंगूठी पहनाइए, चांदी सिल्वर या सिल्वर की कुछ जो होती है ना, इनके हाथ में इनके गले में डालिए, ताकि इनका जो है ना, अगर आपसे कांटेक्ट कर लेते हैं तब की बात कर रही हूँ, जिनको भी गुस्सा आता है ना, चांदी धातु होती है उसका कुछ बना करके आप अपने गले में धारण करें या फिर रिंग बनवाएं उसकी और उसको पहने, आपका गुस्सा शांत हो जाएगा। आपको शीतलता चाहिए तो शीतल वैसे ही मिलेगा। अब शीतल में किसी लड़की की बात नहीं कर रही हूँ यहाँ। <laughs> तो यहाँ पे आपके पर्सन वही है, लड़ाई करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, चलो भाई हो जाए टक्कर।
तो वैसी है एनर्जी इनकी। ये आएंगे आपके पास, यहाँ पे एक्शन लेते हुए भी मुझे दिख रहे हैं। आपके पर्सन को एक होप है कि मैं अपने रिलेशनशिप को सही कर लूँगा। जो भी ये इनकी फैमिली इश्यूज हैं, आपकी फैमिली इश्यूज है ना, इनको होप है, अंदर ही अंदर इनका मन कुछ और कह रहा है कि नहीं सारी चीज़ें सही हो जाएंगी, तो पॉजिटिव थिंकिंग भी कर रहे हैं। निगेटिविटी है लेकिन उसके साथ ही पॉजिटिविटी भी है, ठीक है। और यहाँ पे मुझे लगता है कि आप लोग भी निगेटिव ही कुछ सोच रहे हो कि नहीं मुझसे शादी नहीं करेगा, मुझे धोखा देगा, इस टाइप की जो है ना एनर्जी है। तो यहाँ पे थोड़ा ट्रस्ट इश्यूज भी दिख रहा है, बैलेंस नहीं, बैलेंस की कमी आप लोगों के रिलेशनशिप में, ठीक है। और लेकिन आपके पर्सन को या फिर आपको जो है ना, दोनों में से कोई एक है जिसको होप है कि नहीं सब चीज़ें सही हो जाएंगी, समय बदलेगा और सब चीज़ें सही हो जाएंगी। तो कोई एक पर्सन है जो पॉजिटिव थिंकिंग कर रहा है और उसी थिंकिंग के कारण जो है ना ये सारी चीज़ें चेंज होंगी। मैनिफेस्ट भी कर रहे होगे आप लोग। यहाँ पे आपके पर्सन न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं। आपने बहुत दुआएं मांगी हैं, हर जगह दुआएं ही दुआएं मांगी हैं आपने। ये जो कार्ड्स है ना ये भी बता रहे हैं कि आपने, आपको जो है ना एक, आप फिर से स्टार्ट करना चाहते हो, आपके पर्सन भी स्टार्ट करना चाहते हैं। आपके पर्सन पूरी तरह तैयार हैं कि वो अब न्यू बिगनिंग करेंगे, एक्शन लेंगे। उन्हें बैलेंस चाहिए, उन्हें आपका साथ चाहिए, आपसे रीयूनियन चाहिए उनको, ठीक है। और यहाँ पे तो मुझे ये भी देख, यही लग रहा है ना, ये भी दिख रहा है कि आप लोगों को बच्चे के हवाले से गुड न्यूज़ मिलने वाली है। अगर आप मैरिड हो ना, जल्द ही आपके घर में किलकारियाँ गुजरने वाली है, ठीक है। गुड न्यूज़ बहुत ही जल्द मिलने वाली है। आपके पर्सन देखो यहाँ पे टेन ऑफ वेसल्स का कार्ड है, तो आपके पर्सन वापस आने वाले हैं। हैप्पी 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 फैमिली चाहिए उनको, आपके साथ वो फैमिली चाहते हैं। आपको ये ऐसा सोचते हैं ना कि ये जो मेरी पर्सन है ना बहुत ही अट्रैक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा, सब चीज़ को बैलेंस करना, केयरिंग पर्सनालिटी है आपकी।
दूसरों की परवाह करती हैं, खुद की फीलिंग्स का कुछ नहीं, चलो देखेंगे बाद में, दूसरे की फीलिंग पहले। तो ये आपकी या फिर आपके पर्सन की एनर्जी हो सकती है, एनर्जी वाइस वर्सा होती रहती है, ठीक है। और आपके पर्सन आपके लिए एक्शन लेना चाहते हैं। देखिए एक्शन आज का हमारा जो टॉपिक है कि हाँ कदम, UNKA AGALA KADAM KYA HOGA, तो UNKA AGALA KADAM तो क्लियर दिख रहा है यहाँ पे। उनको फैमिली चाहिए, आपके साथ फैमिली चाहिए, आपके लिए वो आगे बढ़ेंगे, ठीक है। और एक बहुत ही जो है ना आपको प्रपोजल का वेट है, तो प्रपोजल मिलेगा आपको, और ये शादी का प्रपोजल होगा, सिर्फ इंगेजमेंट का प्रपोजल नहीं है, शादी का प्रपोजल है। तो आपके साथ इन्हें फैमिली चाहिए, आपके पर्सन को जो है ना फैमिली चाहिए इन्हें आपके साथ, क्लियरली चाहिए तो चाहिए। जिद्दी भी हैं आपके पर्सन, ठीक है, ओके। सो यहाँ पे मेरे पास कार्ड आया है एट ऑफ वेसल्स। सो, um, अभी जो है ना आपके पर्सन की एनर्जी ऐसी आ रही है, सैड वाली, मूव ऑन करने की कोशिश, आगे निकलने की कोशिश, सबको भुला करके सब चीज़ छोड़ के आगे बढ़ा जाए, पीछे की चीज़ों में तो कुछ रखा नहीं है ना, तो एक न्यू स्टार्ट किया जाए, रीबर्थ आप लोगों के रिलेशनशिप का। मैंने कहा है कि न्यू बिगिनिंग होने वाली है, देखो ये न्यू बिगिनिंग का भी कार्ड आया है, the world tree, <laughs> wow. So again reunion होने वाला है, आपके पर्सन तो यही एक्शन लेने वाले हैं, ठीक है, कि अब जो है ना मुझे अपने पर्सन के साथ रीयूनियन चाहिए, कनेक्शन चाहिए, फिर से पहले जैसा कनेक्शन मुझे चाहिए, ठीक है। तो ये है एनर्जी। और चलिए मैं कुछ और एनर्जी, एनर्जी ओरिकल से देखूं तो चलो मैं कुछ कार्ड्स निकालती हूँ एनर्जी ओरिकल से भी कि क्या एनर्जीज ओरिकल्स कहते हैं, ठीक है। तो इनको रखती हूँ मैं साइड। ओके, कैसी है उनकी एनर्जी, चलिए देखते हैं। अगला कदम लेने ही वाले हैं ना, कब तक लेंगे? टाइम तो मुझे बहुत जल्द दिख रहा है कि बहुत जल्द जो है ना ये बहुत जल्द एक्शन लेने वाले हैं। सो ज़्यादा कार्ड्स गिर गए, इनको मैं नहीं लूँगी।
Okay, so wow, magician and the mirror. Okay, so बहुत ही जल्द आपके पर्सन मैंने कहा कि लेने वाले हैं। मुझे लगता है कि eight weeks, five weeks, three weeks, three days, five days, eight days में आपके पर्सन एक्शन लेंगे। UNKA AGALA KADAM तो यही है और टाइम पीरियड भी मैंने बता दिया कि ये रहने वाला है और आपको वो सब मिलेगा, सब जो आप डिजर्व करते हो, वो लव, वो केयर जो आपको अपने पर्सन से मिलना चाहिए, वो सब, वो सब मिलने वाला है आपको। आपके पर्सन आपको वो सब देंगे, ठीक है। बहुत ही पॉजिटिव कार्ड आया है यहाँ पे, सब चीज हैप्पीनेस, एकदम हैप्पी हैप्पी लाइफ। <laughs> बहुत अच्छे। सो चलो कुछ मैसेजेस भी देख लेते हैं आपके पर्सन की तरफ से, आपके लिए क्या मैसेज है, देखते हैं क्या मैसेज देना चाहते हैं वो, ठीक है। सो ज़्यादा मैसेज नहीं निकालूंगी, हम्म, ये तो। सो पहला मैसेज है <laughs> I love you, I love you, wow. So मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। देखो आप, इनको गलती का एहसास हो गया है। चुरा लिया है तुमने जो दिल को, नजर नहीं चुराना सनम, बदल के तुम मेरी जिंदगानी, कहीं बदल ना जाना सनम, हो, हो, ले लिया दिल। <laughs> ये जो सॉन्ग है ना, आपके लिए वो डेडिकेट कर रहे हैं। चुरा लिया है तुमने जो दिल को, वाओ। इग्नोर क्यों कर रहे हो आप? इग्नोर कर रहे हो उन्हें? हाँ, थर्ड पार्टी। सो हो सकता है कि थर्ड पार्टी हो आप लोगों में। थर्ड पार्टी तो खुद ही फैमिली ही थर्ड पार्टी है। मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। <laughs> देखो आप, मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। देखो अब मिलने भी आएंगे वो, दिख रहा है ना, मिलने आने वाले हैं वो, ठीक है। सो गाइस, ये रही आज की रीडिंग। सो जिनके साथ रेजोनेट करती है प्लीज़ इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। सो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए ख्याल रखिए, खुश रहिए, ठीक है। तब तक के लिए बाय।